जय श्री कृष्णा। तो चलिए आज हम जानते हैं कि लड्डू गोपाल की छठी हम कब और कैसे मनाएं। छठी की जो पूजा है वो हम सरल विधि से कैसे कर सकते हैं, और साथ ही आपके मन में अगर कोई क्वेश्चन हो तो आप मुझसे कमेंट करके ज़रूर पूछ सकते हैं, मैं आपको उसका आंसर ज़रूर दूंगी। तो चलिए शुरू करते हैं। तो जो छठी होती है वो आप अपने परिवार के हिसाब से मना सकते हैं। जिनके यहाँ छठी सुबह बनती है वो सुबह मनाएं, और जिनके यहाँ छठी दोपहर के बाद बनती है वो दोपहर के बाद मनाएं। बस आपको ख्याल ये रखना है कि छठी जो है आपको सूर्य अस्त होने से पहले मनानी है। तो चलिए अब हम जानते हैं कि पूजा कैसे करनी है। तो हम छठी को एक उत्सव के रूप में मनाते हैं, तो इस दिन हमें कोई व्रत नहीं रखना होता है। सबसे पहले सुबह आप स्नान ध्यान करके भगवान की पूजा करिए, भगवान को भी स्नान कराइए और उन्हें दूध का भोग लगाइए। फिर जब दोपहर हो जाए या जिस समय आपको सुविधा है, छठी का पर्व जो है मनाएंगे। उसके लिए हम भजन कीर्तन भी रखते हैं अपने घर में, भगवान की बधाई भी गाते हैं। तो हमें छठी की पूजन के लिए सबसे पहले तो भोग तैयार करना है। छठी में जो भगवान को भोग लगाते हैं वो कढ़ी चावल का लगाते हैं। बाकी आपके अगर परिवार में पक्का और कच्चा दोनों तरीके का खाना बनता है तो आप इस दिन दोनों तरीके का भगवान के लिए भोग तैयार करिए। तो सबसे पहले हम छठी की पूजा के लिए भगवान को स्नान कराते हैं। उसके लिए हम एक बड़े से बर्तन में सवा लीटर दूध लेते हैं। उस दूध में हम भगवान को तीन बार डुबकी लगाते हैं, यानी हम भगवान को तीन बार स्नान कराते हैं। स्नान कराने के बाद भगवान को हम पोंछ करके अच्छे से इत्र लगाते हैं। हाँ, छठी आपको बिल्कुल वैसे ही करनी है जैसे कि आप अपने घर में छोटे बच्चे की छठी करते हैं, उसी प्रकार से आपको भगवान की छठी करनी है। आप भगवान को जब हम पोंछ के इत्र लगा लेते हैं, इसके बाद हम भगवान को पीले रंग के वस्त्र पहनाते हैं। कहते हैं कि छठी वाले दिन देवताओं को पीले रंग के वस्त्र पहनाए जाते हैं, तो इस दिन हम भगवान को पीले रंग के वस्त्र पहनाते हैं। इसके बाद हम भगवान का श्रृंगार करते हैं। ये बात आप जरूर ध्यान रखिएगा कि इस दिन जो वस्त्र पहनाए जाते हैं वो कोरे होते हैं, यानी नए होते हैं। हो सके तो आप भगवान को पुराने वस्त्र कभी भी ना पहनाएं। भगवान को जो आभूषण पहनाने हैं श्रृंगार में, हो सके तो वो नए लाइए। अगर आप नए नहीं ला सकते हैं तो आप भगवान को पुराना श्रृंगार, मतलब पुराने आभूषण से श्रृंगार उनका कर सकते हैं। इसके बाद भगवान को तिलक करना है। फिर भगवान को आपको काजल लगाना है। काजल लगाने के लिए आप भगवान को बादाम का काजल बना करके लगा सकते हैं। फिर भगवान को नजरिया पहनाइए। फिर भगवान को झूले में बैठा के उन्हें झूला झुलाइए। और भगवान को आज के दिन कुछ ना कुछ उपहार में जरूर देना होता है, तो जो आपकी मर्जी हो भगवान को उपहार में दे सकते हैं। अब जो सबसे ज़रूरी बात है वो ये है कि जिस दूध से आपने भगवान को स्नान कराना है वो दूध आपको इधर उधर नहीं डालना है, पेड़ों के नीचे नहीं डालना है। उसे या तो आप स्वयं ग्रहण करें या आप उनके भक्तों के बीच में प्रसाद के रूप में उन्हें वितरण कर सकते हैं। तो अब आता है कि हमें भगवान को भोग कैसे लगाना है। तो अब हमें भगवान को कढ़ी चावल का भोग लगाना है। उसके लिए हम भगवान के सामने कढ़ी चावल का भोग लगाते हैं और इस मंत्र का जाप करते हैं और भगवान से प्रार्थना करते हैं कि वो जो भोग है उसे ग्रहण करें। इस तरीके से आप भगवान का भोग लगाते हैं, क्योंकि कहते हैं कि आज के दिन ही भगवान का अन्नप्राशन भी किया जाता है, इसलिए आपको आज से पहले भगवान को किस, किसी भी प्रकार के अन्न का भोग नहीं लगाना है। आप भगवान को फल, दूध, मेवा आदि का भोग लगा सकते हैं, पर अन्न का भोग नहीं लगाइए। आज के दिन से ही भगवान को अन्न का भोग लगाया जाता है। तो चलिए अब हम एक चीज़ और जानते हैं कि जो हम भगवान को काजल लगाते हैं, तो अगर आपके घर में छोटे-छोटे बच्चे हैं तो आप ध्यान से वो काजल अपने बच्चों को लगा सकते हैं। उसे लगाने से आपके बच्चों को कभी भी नज़र नहीं लगती है। तो ये थी छठी बनाने की बहुत ही सरल विधि। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इसको शेयर ज़रूर करिएगा, जिससे और भी लोग सरल विधि से छठी मना सकें। और आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। राधे राधे।